अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel. Registration form Pakistan Military Academy Long Course PMA Long Course की रजिस्ट्रेशन का आगाज़ हो चुका है। आज की वीडियो में आपको ऑनलाइन फ्री रजिस्ट्रेशन करने का मुकम्मल तरीकाकार बताऊंगा, आपको करेक्शन से बताऊंगा ताकि आपकी रजिस्ट्रेशन बाआसानी आप ख़ुद से कर सकें। तो आपको आज की वीडियो में आल बॉक्स को फिल करने का मेथड बताऊंगा कि किस बॉक्स में आपने क्या टाइप करना है तो आपकी रजिस्ट्रेशन होगी। अगर आपकी रजिस्ट्रेशन में किसी भी किस्म की कोई भी इंफॉर्मेशन रॉन्ग पुट हो गई तो आपकी सिलेक्शन कभी भी नहीं हो सकेगी। तो आज की वीडियो को बाकायदा तौर पर मुकम्मल देखिएगा ताकि आपकी रजिस्ट्रेशन में किसी भी किस्म की कोई भी प्रॉब्लम ना हो। डियर कैंडिडेट, सबसे पहले आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता चलूँ इस PMA Long Course की जॉब से रिलेटेड। तो ये वो जॉब है जिसे कैंडिडेट्स ख्वाबों में सोचते हैं, यानी आपकी ड्रीम जॉब। ये ड्रीम जॉब आपको पाक आर्मी में एज ए सेकंड लेफ्टिनेंट भर्ती करती है और आप only FA, FSc, ICS, I com, DA यानी इंटरमीडिएट या इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन से आप पाक आर्मी में एज ए सेकंड लेफ्टिनेंट भर्ती हो सकते हैं। यहाँ पर जो आपकी पे लगती है वो तकरीबन फोर्टी थाउजेंड के करीब होती है और यहाँ पर आपको जो मराआत मिलती हैं, आपको फैसिलिटीज़ मिलती हैं, वो किसी प्रिंट से कम नहीं होती। तो कैंडिडेट्स इस जॉब में अप्लाई लाजमी तौर पर कीजिएगा। अगर आपने FA, FSc, ICOS या इंटरमीडिएट आपने कोई भी इक्विवेलेंट डिग्री भी हासिल की हुई है इंटरमीडिएट के, यानी आप बारह क्लास पास हैं, तो इसमें लाजमी तौर पर अप्लाई कीजिएगा। तो चलते हैं, आपको इसमें अप्लाई का मुकम्मल तरीकाकार बता देता हूं ताकि आप ख़ुद का ख़ुद से अप्लाई कर सकें। तो सबसे पहले आपने गूगल ओपन करना है और यहाँ पर जो आपने टाइप करना है ज्वाइन पाक आर्मी लिखकर सर्च करना है। जब आप इस तरह से ज्वाइन पाक आर्मी लिखकर सर्च करते हैं, आपके सामने कुछ इस तरह से वेबसाइट आपको नज़र आएगी www.joinpakarmy.gov.pk। आपने इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जब आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से पाकिस्तान आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जिसमें आपको कुछ इस तरह से join Pakistan Army as a commission officer की ऑप्शन नज़र आ रही होगी, जिसमें आपने सेकंड ऑप्शन रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जब आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने वही एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा जिसमें आप रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आप टेस्टिंग सेंटर का इंतखाब कीजिए। आप गूगल पर सर्च करके अपना नियरेस्ट सेंटर तलाश कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसा कि मेरे नज़दीक लाहौर है, मैं उसका इंतखाब कर लेता हूँ। यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे नेम वाली ऑप्शन में। जो नेक्स्ट ऑप्शन है जिसमें आप डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, तो डेट ऑफ बर्थ मैं लिख लेता हूँ। उसके बाद ईयर का इंतखाब आता है, उसके बाद ईयर, तो यहाँ पर मैं ईयर लिखता हूँ।
फर्स्ट में है डेट, सेकंड में है मंथ और लास्ट में ईयर। तो नेक्स्ट जो ऑप्शन है बे फॉर्म की, यानी मेरा कैंडिडेट का सी एन आई सी यहाँ पर चाहिए, मैं सी एन आई सी लिख दिया है। नेक्स्ट में वेरीफाई सी एन आई सी की ऑप्शन है। उसके बाद फादर गाइडेंस नेम आ जाता है। फादर गाइडेंस नेम है मोहम्मद अमीन, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। नेक्स्ट में है फादर गाइडेंस सी एन आई सी, मैं यहाँ पर सी एन आई सी टाइप कर देता हूँ। नेक्स्ट में है फादर प्रोफेशन कैटेगरी, मैं इसे थोड़ा सा नीचे करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए फादर प्रोफेशन कैटेगरी, तो यहाँ पर इस ऑप्शन पर क्लिक करके मैं देख लेता हूँ मेरे फादर की यहाँ पर कैटेगरी है businessman, private job, government job, serving army, retired army, Shaheed, in service, death army, war wounded army, all detail ये उनसे रिलेटेड है जो कि आर्मी में है, किसी भी डिफेंस फोर्स में है। अनदर आपका यहाँ पर कोई भी ऑप्शन नहीं होगा तो आप अदर पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट में है फादर प्रोफेशन डिटेल, तो आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, वगरना आप छोड़ भी सकते हैं। नेक्स्ट में है father regiment corps, father rank, father army number, father parent unit, father status आपने लाजमी तौर पर लिखना है क्योंकि स्टेटस लाजमी है, जबकि अनदर डिटेल्स जो है ये उनके लिए हैं जिनके फादर किसी भी डिफेंस फोर्स में होंगे। ठीक हो गया। नेक्स्ट में है फादर इनकम, तो इस जगह पर मैं क्लिक करके फादर की इनकम सेलेक्ट करता हूँ। आपने कम से कम जो फादर की इनकम है वो सिलेक्ट करनी है। मैं more than twenty six thousand and up to rupees fifty thousand को सिलेक्ट कर लेता हूँ, यानी थर्ड ऑप्शन को, नन से थर्ड ऑप्शन को मैंने सिलेक्ट कर लिया। नेक्स्ट में है प्लेस ऑफ डेथ, ये उनके लिए जिनके फादर शहीद हुए हैं। और नेक्स्ट में ऑप्शन है father nature of death, place of operation, father type of injury, mother name. यहाँ पर मदर नेम लिखते हैं, तो मदर नेम जैसे कि आबदा बीबी है तो मैं आबदा बीबी लिख लेता हूँ, आबदा बीबी। ठीक हो गया। और नेक्स्ट में मदर सी एन आई सी की ऑप्शन आती है, इस जगह पर मदर का सी एन आई सी टाइप कर देता हूँ। नेक्स्ट में मदर प्रोफेशन कैटेगरी, तो इस ऑप्शन पर क्लिक करके मैं हाउस वाइफ का इंतखाब कर लेता हूँ। नेक्स्ट में मदर प्रोफेशन, तो यहाँ पर आपको लिखने की ज़रूरत नहीं। नेक्स्ट में आप चलेंगे तो यहाँ पर आपको मदर रैंक की ऑप्शन मिलती है, mother army number, mother regiment corps, mother parent unit, mother status. Mother status लाजमी तौर पर लिखिए। मदर स्टेटस में इस जगह पर क्लिक करके आप अलाइव का इंतखाब कीजिए। और नेक्स्ट में मदर इनकम की बात आती है तो मदर इनकम आपने नन लिखना है क्योंकि हाउस वाइफ की कोई भी इनकम नहीं होती। नेक्स्ट में फादर एजुकेशन की बात आती है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करके फादर की एजुकेशन का इंतखाब कीजिए। जैसा कि मेरे मैट्रिक है तो मैंने मैट्रिक लिख लिया है। मदर एजुकेशन की बात आती है, मदर की जितनी भी है मिडल प्राइमरी जितनी भी है मिडल का इंतखाब कर लिया है। मैं ओनली आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ, अच्छे से देखिएगा क्योंकि आपकी अगर अप्लाई करेक्शन से होगा फिर ही आप लास्ट स्टेज तक जा सकते हैं।
यानी आप सिलेक्शन तक जा सकते हैं। ये कह रहे हैं सिबलिंग, सिबलिंग से मुराद होता है आप कितने बहन भाई हैं, तो मैं यहाँ पर फोर का इंतखाब कर लेता हूँ, ज़ीरो फोर। यहाँ पर बात आती है फैमिली इनकम की, तो फैमिली इनकम आप वही लिखें जो कि फादर की इनकम है, यानी third option more than twenty six thousand and up to rupees fifty thousand. मैं यहाँ पर इसका इंतखाब कर लेता हूँ। नेक्स्ट में वो कह रहा है डोमिसाइल, डोमिसाइल में इस जगह पर क्लिक करके शेखपुरा का इंतखाब कर लेता हूँ, क्योंकि मेरा तो डोमिसाइल शेखपुरा का है, आपका जहाँ का भी है आप उसका इंतखाब कीजिए। ऑल ऑप्शंस यहाँ पर मौजूद है। नेक्स्ट में डिस्ट्रिक्ट की ऑप्शन है, तो इस जगह पर क्लिक करके शेखपुरा का इंतखाब कर लेता हूँ। आल के डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर मौजूद हैं, काइंडली आप अपने डिस्ट्रिक्ट का इंतखाब कीजिएगा। नेक्स्ट में प्रोविंस की बात आती है, प्रोविंस मेरा पंजाब है, आप अपने जो प्रोविंस है उसका इंतखाब कीजिएगा। देखिए आल प्रोविंस यहाँ पर मौजूद है, मैं पंजाब के ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। नेक्स्ट में पोस्टल कोड। अच्छा, ये बात सामने आती है कि पोस्टल कोड का नहीं कैंडिडेट्स को पता होता। मैं आपको बताता हूँ, जैसा कि मेरा पोस्टल कोड तो उनतालीस पैंतीस और ज़ीरो है, तो अभी आपको कैसे पता चलेगा? मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले पोस्टल कोड बताता हूँ कैसे। ये देखें, मैं यहाँ गूगल पर जाता हूँ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ शेखपुरा पोस्टल कोड, ठीक है, मैं यहाँ पोस्टल कोड लिख लिया, ठीक है, शेखपुरा पोस्टल कोड लिखे। अब मैं क्लिक करता हूँ तो ये देखें मेरे सामने शेखपुरा का पोस्टल कोड आ जाएगा। ये देखें किला Sheikhupura G P O postal code, ये आप देख सकते हैं, ये देखें ये लिखा हुआ है, ठीक हो गया। इस तरह से आप अपना पोस्टल कोड निकाल सकते हैं। जैसा कि मैंने वहाँ पर उनतालीस पैंतीस ज़ीरो लिख लिया है, वही है जो मैंने निकाला है। यहाँ पर तहसील की बात आती है, तहसील वाली ऑप्शन पर आप क्लिक करें। मैं अपनी तहसील का इंतखाब शेखपुरा को कर लेता हूँ। यहाँ पर एड्रेस की बात आती है, तो एड्रेस चूँकि मेरा शेखपुरा है, शेखपुरा शेखपुरा बत्ती चौक का इंतखाब कर लिया और नेक्स्ट में परमानेंट एड्रेस पर भी मैंने वही लिख दिया है, शेखपुरा बत्ती चौक। नेक्स्ट में वो कह रहा है कि जेंडर, जेंडर इसमें ओनली मेल हजरात ये अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल्स अप्लाई नहीं कर सकती। मैं आपको वाज़ेह तौर पर बता रहा हूँ कि यहाँ पर जेंडर पे आपने मेल ही लिखना है, अनदर कोई भी जेंडर इसमें अप्लाई नहीं कर सकता। नेक्स्ट ऑप्शन है स्टेटस की, आपने इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और अनमेरिड एंड मैरिड का इंतखाब करना है। आप अनमेरिड होंगे फिर आप इस पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं, आपके एंटर होने के चांस हैं, वगरना अगर आप मैरिड हैं तो आपके एंटर होने के चांसेस नहीं हैं। तो यहाँ अनमेरिड वाली ऑप्शन पर आप क्लिक करें। नेक्स्ट में है रिलीजन मुस्लिम, आपका जो भी रिलीजन है आप उसका इंतखाब कीजिए। आपको यहाँ पर टू ही ऑप्शन मिलेंगी, मुस्लिम एंड नॉन मुस्लिम। मैं मुस्लिम का इंतखाब कर लेता हूँ। नेक्स्ट में है सेक्शन, तो यहाँ पर मैं सुन्नी शिया एंड इसका इंतखाब कर लेता हूँ। ओनली सुन्नी एंड शिया ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं, तो मैं सुन्नी का इंतखाब कर लेता हूँ। नेक्स्ट में नॉन मुस्लिम, नॉन मुस्लिम अपनी कैटेगरी बताएगा, अगर उसने रिलीजन में नॉन मुस्लिम टाइप किया है <coughs> वो यहाँ पर ये बताएगा वो क्रिश्चियन है, सिख है, हिंदू है, कलाश है, बुद्धिस्ट है या अहमदी है। तो जैसा कि मैंने मुस्लिम का इंतखाब किया, मैं इसमें से किसी भी ऑप्शन पर क्लिक नहीं करूँगा। नेक्स्ट में बात आती है कास्ट की, मैं इस जगह पर क्लिक करके अपनी कास्ट का इंतखाब करता हूँ। जैसे कि मेरी कास्ट भट्टी है, मैं यहाँ पर भट्टी लिख लेता हूँ। नेक्स्ट में वो कह रहे हैं मोबाइल नंबर, यहाँ पर मैं अपना व्हाट्सएप का नंबर लिख देता हूँ जो कि ऑल कैंडिडेट्स ही जानते हैं। और नेक्स्ट में यहाँ पर वो ईमेल का कह रहे हैं, मैं यहाँ पर अपना ईमेल लिख देता हूँ Ali Hamza one four three four three eight. अभी आप सोच रहे होंगे कि आपको आपका ईमेल कहाँ से मिलेगा। आप अपने जो प्ले स्टोर है ना आपका मोबाइल का, उसके साइड में देखेंगे ना तो आपकी ईमेल आपको नज़र आ रही होगी, आप वो भी पुट कर सकते हैं। नेक्स्ट में वो पूछे अपीयरेंस स्टेटस फ्रेश कैंडिडेट, क्योंकि अभी आप फ्रेश हैं। अगर आप रिपीटर हैं तो नेक्स्ट रिकमेंडेड नो रिकमेंडेड वाली ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है। अगर आप I S S B O P M A and T T C C यानी टेक्निकल कैडेट कोर्स में से आप नॉट रिकमेंडेड हो चुके हैं। अगर आप I S S B navy and air force में नॉट रिकमेंडेड हो चुके हैं तो आपने इन ऑप्शंस का इंतखाब करना है, वरना आपने फ्रेश कैंडिडेट वाली ऑप्शन का इंतखाब करना है अगर आप फर्स्ट टाइम आ रहे हैं। अगर आप वैसे पहले जो Initial Test में फ़ेल हो चुके हैं तो फिर भी आप फ्रेश कैंडिडेट का ही इंतखाब करेंगे। तो नेक्स्ट में यहाँ पर वो पूछ लिया प्रीवियसली अप्लाइड इन, इसमें आपने कुछ भी नहीं लिखना। अगर आपने अप्लाई किया हुआ था पहले किसी भी कोर्स में तो फिर आपने लिखना है, अनदर आपने कोई भी डिटेल नहीं लिखनी। यहाँ पर वो कह रहे हैं एप्लीकेंट सर्विंग स्टेटस, तो यहाँ पर देखें नो का आपने इंतखाब करना है क्योंकि आप कहीं भी जॉब नहीं कर रहे। अगर आप कहीं भी जॉब कर रहे हैं फिर आपने army, navy and P A F का इंतखाब करना है, यानी आर्मी, नेवी, पी ए एफ, ठीक हो गया। नेक्स्ट में आपने यहाँ पर नो का इंतखाब करना है और यहाँ पर आप अपना पासपोर्ट नंबर लिखेंगे अगर आपका है वगरना ठीक है, टाइप ऑफ पासपोर्ट है वगरना ठीक है, डेट ऑफ पासपोर्ट इशुएंस लिखने की ज़रूरत नहीं, प्लेस ऑफ पासपोर्ट लिखने की ज़रूरत नहीं। नेक्स्ट वाली ऑप्शन में आप आएँ तो यहाँ पर आपको बी एजुकेशनल डिटेल का कहा जा रहा है, आप इस पर क्लिक करें, आपके सामने कुछ इस तरह से डिटेल्स ओपन हो जाएंगी जिसमें आप फर्स्ट नंबर वाली ऑप्शन ये देखें ग्रुप साइंस किया और रिजल्ट स्टेटस कंप्लीटेड, ठीक हो गया। रोल नंबर यहाँ पर सबसे पहले आप अपना लिखें, जैसे कि मेरा रोल नंबर ये है सोलह पैंतालीस तिरसठ और यहाँ पर पासिंग ईयर लिख लेता हूँ 2017 एंड नेक्स्ट यहाँ पर लिखते हैं मार्क्स ऑब्टेन्ड। मार्क्स ऑब्टेन्ड में मैं लिखूँगा marks obtained 781, total marks 1100 and marks percentage मेरी होगी 71%, ठीक हो गया। और स्कूल लिखूंगा यहाँ पर गोवट हाई स्कूल। नेक्स्ट में बोर्ड का इंतखाब करेंगे, किस बोर्ड से इम्तिहान पास किया था। यहाँ से मैं तलाश कर लेता हूँ, ये देखिए the board of intermediate and secondary education Lahore. तो नेक्स्ट वाली ऑप्शन में आते हैं जिसमें वो कह रहा है कि अपने ए लेवल या अपने इंटरमीडिएट का इंतखाब कर। यहाँ पर ग्रुप का इंतखाब करता हूँ सबसे पहले। तो मैंने चूँकि एफएससी किया, मैं एफएससी का इंतखाब करता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं A level, F A, F S C, I com, I C S D I, all options यहाँ पर मौजूद हैं।
आप किसी का भी इंतखाब कर सकते हैं। अगर आपकी डिग्री इनमें से किसी भी क्वालिफिकेशन के इक्विवेलेंट है फिर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखें मैं एफ एस सी की हुई, मैं एफ एस सी का इंतखाब करता हूँ। नेक्स्ट में स्टेटस आ जाता है, कंप्लीटेड है या आप होप पर हैं, यहाँ पर उसका इंतखाब कर सकते हैं। नेक्स्ट में ऑप्शन आती है रोल नंबर की, तो यहाँ पर रोल नंबर ये देखें आप, मैं रोल नंबर अपना पुट कर लेता हूँ। नेक्स्ट में वो कह रहा है पासिंग ईयर, मैं यहाँ पर पासिंग ईयर का इंतखाब करता हूँ। नेक्स्ट में वो कह रहा है मार्क्स ऑब्टेन्ड, यानी कितने मार्क्स हासिल किए आपने, तो मैं यहाँ पर सात सौ अस्सी मार्क्स का इंतखाब कर लेता हूँ। नेक्स्ट में वो कह रहा है टोटल मार्क्स कितने थे, ग्यारह सौ। नेक्स्ट में कह रहा है मार्क्स की परसेंटेज कितनी बनती है, मैंने सेवेंटी परसेंट लिख दिया। नेक्स्ट में वो कह रहे हैं कि कौन से स्कूल से की, मैं गोविट कॉलेज लिख देता हूँ, गोवट कॉलेज, ठीक हो गया, गोवट कॉलेज लिख दिया। नेक्स्ट में कह रहा है बोर्ड कौन सा था, मैं इस जगह से बोर्ड का इंतखाब कर लेता हूँ, the board of intermediate and secondary education Lahore. Next में अगर आपने कोई भी क्वालिफिकेशन हासिल की हुई है बैचलर वाली या आपने अदर कोई भी क्वालिफिकेशन, तो वो आप यहाँ पर से ग्रुप का इंतखाब कर सकते हैं, आपने कौन सी क्वालिफिकेशन हासिल की है। अनदर अगर आपने ओनली एफ एस सी की हुई है तो आप किसी भी ऑप्शन का इंतखाब नहीं करेंगे। अगर आपने कोई भी छोटा सा डिप्लोमा किया हुआ है कंप्यूटर का, आपने कोई फैशन डिज़ाइनिंग का, ब्यूटिशियन का, इस तरह का कोई भी, लड़के वैसे काफ़ी ज़्यादा डिप्लोमाज हासिल करते हैं, तो अगर आपने कोई भी छोटा सा भी डिप्लोमा हासिल किया हुआ तो आप यहाँ पर अदर क्वालिफिकेशन में यहाँ पर लिखेंगे। जैसा कि मैंने तो हासिल किया हुआ है, मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। मेरी जो अनदर क्वालिफिकेशन है वो कंप्यूटर ऑफिस मैनेजमेंट की क्वालिफिकेशन है और मैंने ये शॉर्ट कोर्स किया था थ्री मंथ का, एंड मैंने जो इंस्टीट्यूट से किया था एग्लो कॉलेज से, वो मैंने यहाँ पर लिख लिया है। जब आप इस तरह से अपनी ऑल इन्फॉर्मेशन पुट कर लेते हैं, आपने इस आई हेयर बाय वाली ऑप्शन इस बॉक्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखें इस तरह से टिक हो जाएगी। आपने नेक्स्ट में आना है तो आपकी ऑल इन्फॉर्मेशन जो देखें आप पुट कर चुके हैं। अभी आपने अपनी रजिस्ट्रेशन को सबमिट करना होगा और आपका ऑनलाइन अप्लाई हो जाएगा। आपने ये जो एंटर कोड यहाँ पर लिखा हुआ है, आपने इसे इस जगह पर वैसे लिखना है। अगर कैपिटल में जो वर्ड लिखे उन्हें कैपिटल में लिखें, जो वर्ड स्मॉल में लिखें उन्हें स्मॉल में लिखें, ताकि आपकी रजिस्ट्रेशन हो सके। ये देखिए जैसे ये अभी ये आपको ओ नज़र आ रहा होगा, ये वैसे ज़ीरो लिखा हुआ है। इस तरह से आपने ध्यान से ये इंफॉर्मेशन पुट करनी है। अगर आपका एक कोड थोड़ा गलत टाइप का है या आपको समझ नहीं आ रहा, आप यहाँ पर रिफ्रेश इमेज पर क्लिक करके इसे अगेन से चेंज कर भी सकते हैं। यहाँ आपके सामने रजिस्ट्रेशन करूँगा, आपने देखना है रजिस्टर ऑप्शन पर मैं क्लिक करता हूँ। ये मुझे कुछ करेक्शन का कह रहा है ताकि आपको मैं समझा सकूँ। ये कह रहा है फादर प्रोफेशन लिखें और मदर प्रोफेशन लिखें। मैं ऊपर जाता हूँ, आपको अगेन से जो करेक्शन हैं वो भी करके दिखाता हूँ ताकि आप जान सकें अगर आपसे कोई भी मिस्टेक हो जाए तो आप उसे कैसे करेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए मदर प्रोफेशन वाली ऑप्शन ये देखिए ब्लू कलर की हो चुकी है। मैं यहाँ पर हाउस वाइफ अगेन से लिख देता हूँ, हाउस वाइफ, ठीक है। देखिए आपके सामने मैंने करेक्शन भी किया ताकि आपको समझ आ सके। फादर प्रोफेशन डिटेल वो पूछ रहा है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ शॉप।
ठीक हो गया। यहाँ पर मैंने शॉप लिख दी है और नेक्स्ट में मैं नीचे आके अगेन से जो ऑप्शन है रजिस्टर वाली उस पर क्लिक करता हूँ। तो देखिए मेरी रजिस्ट्रेशन हो चुकी है। मैंने आपके सामने ऑल डिटेल्स पुट की हैं। ये देखिए registration confirmation, your request has been registered. अगर आपकी जो वेरिफिकेशन है वो अप्रूव्ड हो जाएगी तो आपको स्लिप जारी कर दी जाएगी। वैसे आपको जो एप्लीकेंट आईडी दी गई है वो कुछ ये दी गई है। डियर कैंडिडेट्स, मैंने ऑल डिटेल्स आपके सामने पुट की। अभी मैं आपको जो है वो रजिस्ट्रेशन स्लिप डाउनलोड करने का मेथड भी बताता हूँ। तो जैसा कि मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ, यहाँ से आपको जो है वो रजिस्ट्रेशन स्लिप डाउनलोड करने का मेथड बताऊंगा। इस जगह थोड़ा सा नीचे आते हैं जहाँ से हमने रजिस्ट्रेशन करना स्टार्ट की थी, इस जगह पर, और इस जगह पर सबसे लास्ट में ऑप्शन है एग्ज़ाम स्लिप। इस क्लिक हेयर पर मैं क्लिक करता हूँ। मेरे सामने कुछ इस तरह से इंफॉर्मेशन आएंगी जिसमें फर्स्ट वाले पर अपना सी एन आई सी लिखना है और लास्ट वाले पर यहाँ पर लिखना है एंटर फादर गाइडेंस CNIC। यहाँ पर मैं फादर का सी एन आई सी लिखूँगा और यहाँ पर वो कह रहे हैं एंटर कोड, या आपने कोड इस जगह पर एंटर करना है और ओके करें। जेड, यार क्या हो रहा है, एक सेकंड मैं दोबारा से आपको पुट करके दिखाता हूँ। इस तरह से हो गया। अभी नेक्स्ट इस पर क्लिक किया और सबसे पहले Z, उसके बाद I F N D seven H, ठीक हो गया। यहाँ चेक स्टेटस पर मैं क्लिक करता हूँ। ये देखिए मेरी रजिस्ट्रेशन हो चुकी है, बाकायदा पेंडिंग पर मेरी इस वक्त डेट है। ये देख सकते हैं आप, अली हमज़ा मेरा बेफॉर्म भी आ चुका है, मेरी एग्जाम स्टेशन भी आ चुकी है और पेंडिंग पर है। ठीक है, ये इंशाल्लाह दो से तीन दिन में मुझे रजिस्ट्रेशन की स्लिप आ जाएगी। ये देखें अभी रजिस्ट्रेशन हुई है। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ आ गई होगी। मज़ीद आपको ये भी बताता चलूँ कि मेरा चैनल आपको नोट्स भी प्रोवाइड कर रहा है, उससे रिलेटेड मैंने ऑल डिटेल्स का लिंक आपको इसी वीडियो के लास्ट में इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिए हुए हैं। आप उन नोट्स को हासिल करें और आप भी अपनी प्रिपरेशन करें ताकि आप भी इस लॉन्ग कोर्स का हिस्सा बन सकें और आप भी पाक आर्मी में एज ए सेकंड लेफ्टिनेंट भर्ती हो सकें। आपको ऑल डिटेल्स के लिंक इसी वीडियो के लास्ट में एंड इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिए हुए हैं। मज़ीद अपडेट्स के लिए मेरे इस चैनल को लाजमी तौर पर SUBSCRIBE कीजिएगा, क्योंकि मैं इंशाल्लाह आपको इसकी बहुत सी प्रिपरेशन भी करवाने वाला हूँ। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।